गज़ा की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात की जाए तो कल इसराइल ने गज़ा के एक hospital के ऊपर हमला किया है और उसी दौरान वहाँ पर हज़ारों की तादाद में मरीज़ मौजूद थे। दूसरी जानिब यूएन के इजलास में ब्राज़ील ने इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर जंगबंदी की करारदाद को पेश किया जिसमें पंद्रह में से बारह जो है उन्होंने इस करारदाद को, इस करारदाद पर हामी भरी। लेकिन फिर क्या होना था कि अमेरिका ने इस करारदाद को वीटो कर दिया। आखिर अमेरिका चाहता क्या है, वो इस तरह से इसराइल को खुलेआम सपोर्ट क्यों कर रहा है? आ, जैसे कि हमने देखा कि वो बार बार उनको हथियार भी फराहम कर रहा है और इसके साथ साथ ट्विटर अकाउंट्स देख लें उनके, चाहे वो गवर्नमेंट हो चाहे वो आम आदमी हो, वो खुलेआम जो है ट्वीट्स कर रहे हैं इसराइल के हक़ में और उनको ये सारी चीज़ें ठीक लग रही हैं। अगर हम आ, बात करें आ, उनके वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों की, आ, वो उनके माँ बाप को उनसे बिछड़ते हुए रोते हुए, आ, तो आ, एक इंसान जो है वो इस तरह की चीज़ें नहीं देख सकता कि एक माँ जो है वो अपने बच्चे से बिछड़ रही है, उसको मरता हुआ देख रही है। रिसेंटली मैं एक वीडियोस देख रही थी, उनमें मुझे एक वीडियो नज़र आई जिसमें एक बाप जो डॉक्टर था वो अपनी आ, क्या कहते हैं मरीज़ों को देख रहा था जो कि हमले में वहाँ पर आए थे और देखते देखते उसने अपने बेटे को भी वहाँ पर पाया जो कि मर चुका था। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि क्या जो है वो उसके ऊपर असर हुआ होगा, क्या उस टाइम उसकी कैफियत होगी कि वो मरीज़ों को की देखभाल कर रहा था और उसको अचानक से ये खबर मिलती है कि उन्हीं मरीज़ों में जो है उनका बेटा भी शामिल है। तो अगर हम इस तरह की चीज़ों को फील करें तो क्या ये इसराइल जो है, क्या वो गज़ा के ऊपर जो अटैक्स कर रहा है, क्या वो सही है? कल ओ आई सी का इजलास भी हुआ जिसमें 57 इस्लामिक मुल्क जो हैं वो मौजूद थे और फ़ैसला ये हुआ कि इसराइल को ये जंग रोकनी चाहिए और इसराइल को इस तरह की जंग नहीं करनी चाहिए जिसमें इतने ज़्यादा जो अफराद हैं वो मर गए हैं। लेकिन क्या यहाँ सोचने की बात यह है कि क्या इस्लामिक मुल्कों में इतना इतनी भी पावर नहीं है कि वो एक इसराइल को मना कर सकें कि वो जंग ना करें। या 57 इस्लामिक मुल्क है और एक इसराइल, और अगर हम सारे इकट्ठे होकर इसराइल को इस चीज़ के ऊपर आमादा कर दें कि जंग ना करे या उस चीज़ के ऊपर हम उसको आ, उसके ऊपर बात कर लें, तो क्या गज़ा के ऊपर होने वाला जुल्म जो है वो ख़त्म नहीं हो सकता? आ, बिल्कुल हो सकता है अगर ये ममालिक एक साथ खड़े हों और इत्तेहाद दिखाएं कि भाई हम इस्लामिक, हमारे अंदर जो पावर है वो इस्लाम की है और हम इस्लाम जो मुसलमान हैं उनके ऊपर जुल्म नहीं होने देंगे, तो क्यों नहीं जो है वो इसराइल इस चीज़ को ख़त्म कर सकता। क्या इस्लामिक ममालिक में इतनी सी भी हिम्मत नहीं है कि वो इसराइल से बात कर सके और डंके की चोट पर रख के उससे बात करे कि वो गज़ा के मुसलमानों के ऊपर इस तरह का जुल्म ना करे? लेकिन अफसोस कि अभी तक कोई भी ऐसा इस्लामिक मुल्क नहीं है जिसने सामने आकर फ्रंट पेज पे आकर गज़ा की जो है वो आ, उनकी मदद की हो, उनकी इस सब चीज़ों से उनको इतनी मुश्किलात से निकालने में कोई उनकी हेल्प की हो। और जहाँ तक आ, मैं अभी बात करी हूँ hospital की, तो मुझे ये पढ़ते हुए रिसर्च जब मैं कर रही थी तब मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ ये सुन के कि भाई उन्होंने एक hospital के ऊपर भी जो है वो हमला किया है, जहाँ पे ऑलरेडी वो मरीज़ थे जो कि अटैक से वहाँ पर आए थे, उनके ऊपर अटैक हुआ था। और फिर सोचें कि कितनी जानें जो हैं वहाँ पर गई हैं और कितनी लाशें वहाँ पर बिखरी हैं। हमें बस यही सोचना है कि आखिर हमारे मुसलमान जो हैं, अगर हम जम्मू कश्मीर की बात कर लें तो जम्मू कश्मीर के मुसलमानों के ऊपर भी जुल्म हो रहा है, गज़ा के मुसलमानों पर भी जुल्म हो रहा है। अल्लाह जो है हमारे ऊपर अपनी फ़ज़ल जो है वो रखे और अपनी रहमत हमारे ऊपर बरसाए ताकि जो मुसलमानों के ऊपर जुल्म है वो कम हो सके। अगली वीडियो तक मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफ़िज़।